सुनीता विलियम्स अभी भी अंतरिक्ष में है लेकिन अंतरिक्ष में रहकर भी वो नहीं भूली है अपने गड़पती बपा को भगवान गड़ेश को हमेशा अपनी साथ रखती है सुनीता विलियम्स ये बात उन्होंने कही थी सुनीता विलियम्स भगवान गडेश को काफी बानती है और अपने पूर्व अंतरिक्ष मिशन पर भी भगवान गडेश की मूर्ती को ले जा चुकी है और इस समय गडेश उस्सव का माहौल भी चल रहा है इतना ही नहीं भगवत गीता को भी सुनीता अंतरिक्ष में ले जा लेकिन अब अगले साथ फरवरी में ही दोनों की धर्ती पर बापसी होगी दोनों को अंत्रिक्ष में ले जाने वाला बोईंग स्टार लाइनर तक्नीकी खामी की वज़े से वापस प्रत्वी पर लौट चुका है एक आम आदमी के लिए ये खयाल या विचार करना नामुम्क कर लें कि वो किन हालातों और परिश्यतियों में रह रही है लेकिन वो रह रही है और यहां पर इस बात का सामने आना कि गड़पती बपा पर विश्वास करती है वो यह मिशन भले ही अब तक पूरा नहीं हो सका हो लेकिन सुनीता विलियम्स फिर से चर्चा में आ गई है उनके पुराने इंटर्व्यूस वाइरल हो रहे हैं जिसमें उन्होंने अपनी परसनल लाइफ के बारे में भी बहुत सारी बाते खुलके की थी सुनीता भगवान गड़ीश को अपना लखी चाम मानती है और एक इंटर्व्यू में उन्होंने कहा था कि मैं हमीशा ही ले जा चुकी हैं इतना ही नहीं भगवत गीता को भी भगवान के अलावा मानती है वो और अलावा समूसा भी उन्हें काफी पसंद करती हूं और मुझे खुशी है कि मैं इसका एक हिस्सा अपने साथ अंतरिक्ष ले जा चुकी हूं भगवान गड़ीश का जिक्र करते हुए सुनीटा विलियमस ने कहा था गड़ेश हमेशा मेरे घर में हैं मैं जहां भी रहूं मेरे भगवान गड़ेश को अपने साथ रखत इसके अलावा उन्होंने भारती खाने को लेकर बताया कि आप भारती भोजन से कभी भी संतुष्ट नहीं हो सकते इसलिए मुझे ये सुनिश्चित करना था कि मेरे पास अंतरिक्ष में मेरे साथ कुछ समोसे हो अनिप्रकार के भारती भोजन भी निश्चित रूप से वहां इस तरह से सुनिता विल्यम्स ने धीर सारी बाते अपने पुराने इंटर्व्यूज में शामिल की हैं जिसमें सबसे खास बात है कि वो मानती है गनपती पपा को इस वक्त समय चल रहा है गड़ेश महुसवकार और उनके लिए हम सभी क्योर से दुआ है कि गनपती पपा उ के लिए इस वक्त ये दुआ कर रहा है